राधे राधे। अधिकांश लोगों के यहाँ पर घर में जहाँ जहाँ मंदिर बने हुए हैं, वहाँ पर शंख देखने को मिलता है। विशेषतः शंख की अपनी एक उपमा है, शंख की अपनी एक महिमा है। शंख को हमारे शास्त्रों में लक्ष्मी सूचक भी माना गया है। इसके साथ ही जिन घरों में निरंतर आरती के समय शंख की ध्वनि होती हो तो जहाँ जहाँ तक वो ध्वनि जाती है, उस घर में नकारात्मक ऊर्जाएँ हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाती हैं। विशेषतः बात मुख्य रूप से ये सोचने योग्य है और विचारणीय है कि हमारे घर में हमें शंख मंदिर में किस प्रकार से रखना चाहिए, क्योंकि हमारे घर में अगर शंख अव्यवस्थित रखा हुआ है, मंदिर में ठीक तरीके से नहीं रखा गया है, तो वो सकारात्मक की जगह आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा भी दे सकता है। इसलिए जब भी शंख घर में मंदिर में रखें, उसमें जल भर कर रखें। अगर आप जल भर कर रखते हैं तो जल भरकर शंख रखने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा आएगी और भगवान आपके इस भाव से प्रसन्न होंगे। साथ ही साथ अगर आप जल भरकर नहीं रखते हैं तो शंख में साबुत चावल भर के रखिए जो कि पीले रंग से रंगे हुए हों। पीले चावल जब आप शंख में भर के रखते हैं तो ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की आपके ऊपर असीम कृपा होती है। बाज़ार में डुप्लीकेट शंख भी मिलते हैं, नकली शंख भी मिलते हैं, तो ये जानना आपके लिए बड़ा आवश्यक है कि आपके घर में जो शंख है वो वास्तविकता में असली है या नकली है। तो असली शंख अपने घर में रखें। दोनों बात मैंने आपको बता दी कि अगर आप लक्ष्मी प्राप्त करना चाहते हैं तो शंख के भीतर पीले रंग से रंग कर चावल भर के रखें और भगवान नारायण की कृपा चाहते हैं तो शंख की ध्वनि के बाद में उसमें जल भरकर भगवान के सामने उस शंख को रखें तो घर में आनंद ही आनंद आपको प्राप्त होंगे।